नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज आपको आपका अपना YouTube channel Manoj Hela Vlogs में फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत करता हूं। शुक्रिया दोस्तों मेरे पिछले वीडियो को इतना प्यार देने के लिए। दोस्तों 2023 की शुरुआत में चलिए मैं आज आपको श्री जगन्नाथपुरी धाम की यात्रा पे लेकर चलता हूँ। आपको तो पता है कि मैं ट्रैवल्स के ऊपर ही वीडियो बनाता हूँ। मैं जहाँ जहाँ घूमता हूँ उसी का डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे 2023 की वीडियो की शुरुआत या टूर की शुरुआत कहे तो जगन्नाथपुरी धाम से की जाए। इसीलिए चलिए दोस्तों, आज आपको मैं जगन्नाथपुरी धाम की ओर लेकर चलता हूँ। दोस्तों इस यात्रा में मैं आपको कलकत्ता से पुरी तक लेके चलूंगा। साथ में आप कलकत्ता से पुरी तक कैसे आओगे उसकी भी जानकारी दूंगा। साथ साथ मैंने जिस होटल पे अपना स्टे लिया है उसकी भी जानकारी दूंगा और हो सके तो वहाँ के ऑनर से भी बात कराऊंगा। उस होटल की क्या टैरिफ होगी उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। साथ साथ मंदिर पे तो लेके चलूंगा ही चलूंगा। और पुरी के एक और फेमस बीच जो हाल ही में ब्लू फ्लैग बीच घोषित हुआ है, जिसे गोल्डन बीच के नाम से भी जाना जाता है, वहां पे भी लेके चलूंगा। और साथ में पुरी के मार्केट भी घुमाऊंगा और जितनी भी जानकारी पुरी के रिलेटेड जो भी होगी मैं ज्यादा से ज्यादा आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप लोग मेरे साथ इसी तरह वीडियो में बने रहें। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। आप लोगों को तो पता है मैं ट्रैवल्स के ऊपर में ही वीडियो बनाता हूँ और कम पैसे में इंडिया के प्लेसेस को घूमता हूँ और उसको एक्सप्लोर करता हूँ। तो आप लोग भी अगर मेरी तरह कम बजट फ्रेंडली हो और कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करना चाहते हो तो मेरे वीडियो को जरूर देखें। वीडियो को देखने के पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब के साथ साथ आपको बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन भी कर देना होगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, और आपका ज्यादा समय न नष्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट किया जाए। स्टार्ट करने से पहले जय जगन्नाथ जी का एक बार नाम लिया जाए। जय जगन्नाथ। दोस्तों हमारी सफ़र की शुरुआत हमने हावड़ा स्टेशन से किया। हावड़ा से मैंने हावड़ा पुरी सुपरफास्ट एक्सप्रेस से यात्रा की है, जो हावड़ा से रात 10:40 को छूटती है और पुरी 7:10 में सुबह पहुंचती है। पुरी जाने के लिए वेस्ट बंगाल से काफ़ी सारी ट्रेनें हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी ट्रेन का चयन कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेन की जानकारी चाहिए तो आप मेरे प्लेलिस्ट में सफ़र kolkata to puri है उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह मेरा रात का सफ़र था जिसके कारण मैं ट्रेन का वीडियो नहीं बना पाया। वैसे तो रात में मैं आपको क्या ही दिखा पाता।
अभी सुबह के 7:10 हो रही है और हमारी ट्रेन राइट टाइम में ही हमें पुरी स्टेशन पहुंचा दी है। यह ट्रिप मैं अपने ऑफिस पिकनिक के द्वारा पूरा कर रहा हूँ। लगभग 70 से 80 लोग के ग्रुप के साथ मैं यह यात्रा कर रहा हूँ। यह सब हमारे ऑफिस के कलीग्स हैं जो अपनी अपनी फैमिली के साथ आए हुए हैं। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं और स्टेशन के बाहर आपसे मिलते हैं। यह रास्ता नया बना हुआ है। इस रास्ते से आप पार्किंग लॉट के सामने निकलते हैं। चलिए जानते हैं स्टेशन से स्वर्गद्वार, जो कि पुरी का सेंटर मान सकते हैं, वहां तक आप कैसे पहुंचोगे और स्टेशन से वहां तक पहुंचने के क्या चार्जेस हैं। देखिए दोस्तों, आप स्टेशन से 3 से 4 तरीकों से स्वर्गद्वार या अपने होटल तक पहुंच सकते हो। पहला ऑटो, दूसरा इलेक्ट्रिक रिक्शा, तीसरा बस, चौथा प्राइवेट कार। अगर आप संपूर्ण ऑटो बुक करते हो तो 120 रुपए से 150 रुपए तक चार्ज लगता है। वहीं इलेक्ट्रिक रिक्शा का चार्ज 1000 रुपए, बस से 30 रुपए पर हेड। वहीं आप अगर प्राइवेट कार लेते हो तो 300 से 400 रुपए चार्ज आती है। याद रखिए दोस्तों, आपको बार्गेनिंग जरूर करना है। यदि आप अकेले ट्रैवल कर रहे हो तो 30 रुपए में आप स्वर्गद्वार तक पहुंच सकते हो। हमें तो हमारे होटल से ही पिकअप कार भेज दिया गया था। चलिए होटल की ओर चलते हैं। स्टेशन से हमारे होटल की दूरी लगभग 4 किलोमीटर है, मगर 4 किलोमीटर की दूरी को कवर करने में 15 से 20 मिनट लग गया, क्योंकि कुछ कुछ रास्ते पर जाम था।
दोस्तों, आप लोग इतना दूर इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको इस वीडियो में कहीं ना कहीं थोड़ा सा भी पसंद आया होगा। उस पसंद को ख्याल में रखते हुए प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपका एक लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करेगा और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाने में। दोस्तों, यह रास्ता गवर्नर हाउस रोड है। इसी रास्ते से आप जब पूरी सी बीच रोड की ओर आगे जाते हो तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में ब्लू फ्लैग बीच का जो रास्ता जाता है और जहां से ब्लू फ्लैग बीच की एंट्री होती है, आप देख सकते हो। ये सामने वाला रास्ता चक्रतीर्थ रोड है जो आपको लेफ्ट से सी बीच रोड की ओर ले जाता है।
First view of sea.
अभी आप मेरे राइट हैंड साइड में स्वर्गद्वार देख सकते हो, यही वो स्वर्गद्वार है। दोस्तों, हम यहाँ तक पहुँच गए, मगर आप लोगों को तो बताना भूल ही गया मैंने अपना स्टे कहाँ पे लिया है। मैंने अपना स्टे होटल गजपति में लिया है जो स्वामी परमानंद मार्ग में स्थित है और हमारे होटल से बीच की दूरी लगभग 300 मीटर है। दोस्तों, आप लोगों से दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ वीडियो को देखकर चले ना जाए। प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में अच्छा या बुरा जो भी लगे प्लीज़ कमेंट भी करें।
फाइनली दोस्तों वो रहा हमारे पुरी के इस बार का स्टे। चलिए दोस्तों फ्रेश होकर मिलते हैं आपको अपनी अगली वीडियो पर। तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।